नमस्कार दोस्तों, जय गुरु गोरखनाथ, जय महाकाल, जय महाकाली, हर हर महादेव। आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shabar mantro ki shakti में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिए। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको मूठ लौटाने का मंत्र बताने वाला हूँ। दोस्तों, यदि आपके ऊपर किसी तांत्रिक ने या किसी शत्रु ने मूठ छोड़ दी हो, दोस्तों क्या होता है ना, कभी-कभी हम किसी से दुश-, दुश्मनी या बैर हो जाता है और वह हमें पसंद नहीं करता, या मान लीजिए हम दुनिया का भला करते हैं या फिर हम सफलता की सीढ़ी पर चलते हैं, हमें मतलब कि सफलता प्राप्त हो जाती है। दोस्तों क्या होता है कि कुछ लोग हमसे जलने लग जाते हैं, जिसकी वजह से वह किसी भी तांत्रिक का सहारा लेकर हमारे ऊपर मूठ छुड़वा देते हैं, जिसकी वजह से हमारे घर में मतलब कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती है। जैसे, अ, बिजनेस लॉस हो जाता है, घर में क्लेश रहने लग जाता है, घर में कोई बीमार रहने लग जाता है, घर में हमें प्रेत का साया महसूस होने लग जाता है, यानी कि हमारे घर में सब तरह के जो भी बुरे बुरे मतलब कि अशुभता भरे कार्य होते हैं वह होने लग जाते हैं। दोस्तों, जिसकी वजह से हमारे परिवार में से हम किसी सदस्य को खो भी देते हैं। दोस्तों, कुछ भी रिजल्ट हो सकता है इस चीज़ों का। तो दोस्तों, हम कैसे इसको मतलब कि वापस लौटा सकते हैं, आप खुद भी लौटा सकते हैं या फिर किसी और का भी सहारा लेकर भी आप इसे वापस लौटा सकते हैं। दोस्तों, किस तरह से इस मंत्र को सिद्ध करना है, किस तरह से इस्तेमाल करना है, मैं आपको सब बताने वाला हूँ। बस आप हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। तो चलिए हम हमारी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि मैं मूठ लौटाने के मंत्र के बारे में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, पहले इसे सिद्ध कैसे करना है वह भी आप जान लीजिए। दोस्तों, इस मंत्र को सिद्ध करने के लिए आपको अब जैसे दीपावली आ रही है, दीपावली को भी आप इसको ग्यारह मात्रा जपकर सिद्ध कर सकते हैं, या आप इसे ग्रहण काल में एक माला जपकर भी सिद्ध कर सकते हैं। दोस्तों, अब मंत्र क्या है, मंत्र मैं आपको बता देता हूँ। अरघटी जन खा मरघटी जन खा, जन खा कर जन खा पर के पूत, कारी पीरी चाऊ चाउर मूठ जन मार, मूठ माँ ठेस लगाव, नदिया पार नहकाव, जाकर चलाए वहीं ला खाए, उलट मूठ पलट टोना, काकर कहे पारबती के कहे, सच के पारबती के मंत्रा होवे, तो जा रे मूठ पलट जा। दोस्तों, मैं आपको एक बार फिर से मंत्र बोल के बता रहा हूँ और स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। अरगटी जन खा मरगटी जन खा, झन खा पर के पूत - कारी पीरी चाऊर, मूठ झन मार। मूठ माँ ठेस लगाव, नदिया पार नहकाव। जाकर चलाए, वही ला खाए। उलट मूठ पलट टोना, काकर कहे, पारबती के कहे। सच के पारबती के मन्त्रा होवे जो तो जा रे मूठ पलट जा। दोस्तों, इस तरह से ये मंत्र है और आपको इसे सिद्ध कर लेना है। उसके बाद आपको इस्तेमाल कैसे करना है, जब भी आपका मंत्र सिद्ध हो जाए या आपको लगता है आपके परिवार में किसी सदस्य पर मूठ चलाई गई है, तो आपको इसको कैसे इस्तेमाल करना है। एक मुट्ठी काले तिल और पीले चावल लेकर, पीले चावल आप हल्दी मिलाकर बना सकते हैं, ठीक है। एक मुट्ठी काले तिल और पीले चावल लेकर सात बार मंत्र पढ़कर आमंत्रित कर ले तथा सात बार सिर सिर के चारों ओर घुमाकर दक्षिण दिशा की ओर फेंक दे। मूठ उलटकर चलाने वाले पर ही पड़ेगी। दोस्तों, मैंने आपको बताया कि एक मुट्ठी काले तिल का और पीले चावल दोनों को मतलब कि एक मुट्ठी में लेकर सात बार मंत्र से आमंत्रित करके, यानी कि मंत्र को पढ़ते एक बार बोले और फूंक मारे जो चावल और काले तिल हैं, और फिर दूसरी बार मंत्र बोले फिर फूंक लगा, ऐसे करके आपको सात बार मंत्र पढ़ के फूंक लगाकर आपको चावल को आमंत्रित कर लेना है। और फिर जिसके ऊपर भी मतलब कि मूठ है या फिर जादू टोना है, उसके ऊपर से सात बार घुमाकर दक्षिण दिशा की ओर फेंक देना है। दोस्तों, जो भी मूठ है वो उलट कर उसी के ऊपर चली जाएगी। दोस्तों, उसके बाद जो ये काले तिल और ये मतलब कि चावल हैं, इसे आप चार दो तीन घंटे के बाद आप उठा के कहीं भी रूढ़ी पर फेंक सकते हैं या फिर जल में प्रवाह कर सकते हैं या फिर कूड़े में फेंक सकते हैं, कोई इशू नहीं है दोस्तों। इस तरह से आप मूठ वापस लौटा सकते हैं और किसी द्वारा भी की गई तांत्रिक क्रिया से मुक्ति पा सकते हैं। दोस्तों, मैंने आपको मंत्र बताया और विधि भी बता दी और इस्तेमाल करने का एक तरीका भी बता दिया है। दोस्तों, जब आप ये मंत्र सिद्ध कर रहे होते हैं तो आपको अपने गुरु मंत्र का जाप करना है और अपने इष्ट देवता को याद करना है, और हो सके तो मंत्र गुरु के मुख से लें। अगर गुरु नहीं है तो भी आप ये मंत्र कर सकते हैं। भगवान शिव, महाकाली, वीर हनुमान, गुरु गोरखनाथ या भैरव बाबा, किसी को भी गुरु मानकर आप ये मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट करूँ, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज की हमारी वीडियो में इतना था। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ रहे। आदेश।